हेलो मेरे प्यारे प्यारे वीवर्स आज में हम बनाएंगे रेस्टोरेंट स्टाइल सोया कीमा मसाला आज इस रेसिपी में ऐसा कोई भी मसाला यूज नहीं करेंगे जो आपके पास ना हो जो भी आपके पास घर में हैं बस उसी से बनाएंगे बस बनाने का तरीका थोड़ा लग है जिससे की इसका टेस्ट बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा आएगा तो चलिए आज इस यम्मी रेसिपी को सुरू करते हैं गैस का फ्लेम होन कर लिया है और पानी गरम होने के लिए रख दिया इसमें डाला एक चमच न चमच और एक चमच डालेंगे वेनेगर जिससे की सोया चंग्स हमारे काफी सोफ्ट हो जाते हैं और यह देखिए मैंने एक कप सोया चंग्स लिये हैं आप चाहें तो पतले मोटे जैसे भी चाहें वैसे ले सकते हैं इनको अच्छे से स्टार करकर दस मिनट के लिए रख देंगे यह देखिए दस मिनट हो चुके हैं यह काफी सोफ्ट हो गए हैं इन्होंने सारा पानी पी लिया है अब हम इनका सारा पानी निकाल देंगे देखे मैंने निकाल दिया है जैसा आप देख पा रहे हैं और यह मैंने एक मिक्सी का जाड लिया है और यह मैं इसमें डाल दूंगी और इसको अच्छे से कोर्सली हम दर दरा पीश लेंगे यह देखे अगर आपका बैटर यह उपर आ जाता है तो आप चम्मस से इसको इस त यह तरह से हमको पीशना है यह देखे आप देख पा रहे हैं बस इसी तरह कीमा की तरह ही इसको पीशना है इसको ज्याद़ नहीं पीशना है ठीक है प्यास डाल दिये हैं उनको हम 3-4 मिनट तक पकाएंगे जब तक कि गोल्डन प्राउंड ना हो जाएं फिर अद्रक लैसन का पेश डाल दिया है इसको भी आदे सेकिंड के लिए भून लेंगे और फिर ये दो टामाटर है जो कद्दुकस कर लिए हैं आप चाहिए तो बारीक बडीर कट कर डाल सकते हैं आपकी चोई से इस सी जल्दी पक जाते हैं यह देखिए इसको हम ऐसे चलाते हुए यह देखिए टामाटर ने अपना वेल्स कर दिया है आप इसमें मसाले मिलाएंगे यह देखिए आदा चोटा चमच गरम मसाला आदा चोटा चमच दनिया और यह मीर्ची और हल्दी बस वही बेसिक मसाले और इसको मसालों को भी दो मिनट तक इनके टमाटर और प्याज के साथ भून लेंगे अच्छे से और तब तक यह अपना पानी बिल्कुल सोरी अपने वह न हो जाए और यह देखिए अब मैं इसमें डही डालूंगी तो गैस का फ्लेम आप ओफ कर लीजिए वन्न गरम गरम में आप दही डालोगे तो वह फट जाती है अब इसको ऐसे फैलाते वे इसको ठंडा कर लीजिए यह देखिए ठंडा हो गया है अब मैं इसमें दो बड़ा चमत दही मिला दूंगी दही ऑप्शनल है ग्रेवी कटेश बहुत ह क्शा हो जाता गायो है अप चाहे तो इसक के गब्वी कर सकते हैं इसको चलाते वे अच्छे से चला लीजिए और कंटिनुन चलाई एसको जब तक इसमें एक उबाल spend कर लीजिए और कंटिनी चलाते हुए तब तक मसालों में मिक्स ना हो जाय आप इसको चलाते रहे ठीक है चलिए तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर ले ना पीस गाइस तो चलिए देखिए इसको दो मिनट तक हम दही के साथ पकाएंगे और अब हमने जो मिक्सी की जार में ग्राइंड किये थे ना उस आपकी कड़ाई की तले में लग जाएंगे अब हम थोड़ा नमक मिलाएंगे अपने टेस्ट अनुसार आपको याद है कि हमने पहले भी मिलाया था अब इसको पांच मिनट के लिए हम लो फ्लेम पर पका लेंगे जिससे की मसाले इसमें अंदर तक चले जाएंगे अब मैं हो चुके हैं अब बस ओल्मोस्ट आपकी सब्जी कंप्लीट हो गई है यह डालिया मेंने गरम मसाला और यह बड़ा चमच बटर डाला है इससे इसका टेस्ट काफी अच्छा आएगा और हाई फ्लेम करकर आप इसके जो यह है पानी ना इसको सुखा लीजी और इससे होगा क्या है हमने जो पानी डाला है ना वो सूखी सूखी जो सब्जी हो जाती है ना बिल्कुली वो नहीं होगी और यह देखे मैंने जो हमने इलाइची और लोंग डाली थी इसको इस तरह से चलाते भी निकाल लीजी अगर आपको दिखाई दे वो मूह में आता है वो अच्छ डाला है बटर ओल डालना जरूरी है वनना बटर जल जाएगा और द्रक्री लच्छे डाले हैं एक हरी मिर्ची डाली है हटालीजीए गैस से और लाल मिर्च डालकर इसको आप इस पर तड़का हम लगा देंगे और मैं इसको पाव के साथ सर्म कर रही हूं आप इसको गरम पराठे के साथ या आप लच्छा पराठा बना लीजिए उसके साथ किसी के साथ भी आप इसको इंजोई कर सकते हैं इसको नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए